समझदार बंदर एक जंगल में एक बंदर रहता था, जिसका नाम चंदू था. चंदू बहुत ही समझदार था, और उसके पास जंगल के सभी जानवरों ने उससे सलाह लेने की आदत थी. एक दिन जंगल में एक भयंकर आग लग गई. सभी जानवर भगदड मचा कर भागने लगे. चंदू ने समझा कि उसको भी भागना चाहिए, लेकिन फिर उसने सोचा कि उसकी सलाह का इस्तिमाल करके वह आग को कैसे बुझा सकता है. उसने जंगल के सभी जानवरों को एक साथ करके बोला कि वे मिलकर पानी के बालू और मिट्टी को आग पर डालें. जब सभी ने चंदू की सलाह मानी, तो आग बुझ गई. सभी जानवर चंदू को धन्यवाद देने लगे. इस कहानी से हमें यह सिखने को मिलता है कि समस्याओं का समाधान करने के लिए हमें समझदारी से काम लेना चाहिए. और हमें हमेशा दूसरों की सुननी चाहिए. क्या आपको यह कहानी अच्छी लगी? अगर आपको और कोई कहानी चाहिए, तो बताईए.